अखिल भारतीय अंबेडकर संघ की ओर से किया गया कलेक्ट्रेट पर धरना प्रदर्शन। उत्तर प्रदेश के जनपद मुरादाबाद में कलेक्ट्रेट पर किया गया धरना प्रदर्शन, जिसके विषय में जानकारी देते हुए राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिल भारतीय अंबेडकर युवा संघ महावीर प्रसाद मौर्य ने बताया कि हमारा ये आंदोलन है जनपद मुरादाबाद में थाना भोजपुर, थाना भगतपुर, थाना सोनकपुर, थाना पाकबड़ा, चार चार थानों में चार दलितों की हत्या हो गई और मुरादाबाद की जो पुलिस है वह जानबूझकर इन केसों का खुलासा नहीं कर रही। केवल एक ठाकुर द्वारा वाला जो केस है उसमें केवल अभियुक्त गिरफ्तार हुआ है, वो भी कैमरे में गोली मारते हुए नजर आ रहा है तब। और उसके अलावा बहेड़ी का इतना पुराना केस हो गया, इतना लंबा समय हो गया, थाने वालों ने एफआईआर नहीं लिखी और उसके बाद बामुश्किल अज्ञात में एफआईआर लिखी और हमसे वादा करा था कि केस खोल कर देंगे, लेकिन अभी तक केस नहीं खोला। कुछ मुजरिम पकड़ रखे हैं, वो थाने में बैठा रखे हैं, इसी को लेकर हमारी नाराजगी है। महावीर प्रसाद मौर्य ने आगे जानकारी देते हुए बताया कि अभी थाना भगतपुर ग्राम डूंगरपुर में विनोद नाम का एक व्यक्ति, जिसके पिता का नाम बलदेव, बहुत गरीब तथा जाति से अनुसूचित है। विनोद के ही गांव का हितांशु पुत्र कुंवरपाल यादव एक आपराधिक प्रवृत्ति का व्यक्ति है। हितांशु ने लगभग दो वर्ष पूर्व अपने सगे पिता की गोली मार दी थी, जिसके कारण वह एक वर्ष जेल में रहा था। हितांशु ने दिनांक 6 नवंबर 2022 को समय करीब सुबह 8 बजे विनोद का सर फोड़ दिया। पुलिस ने मेडिकल कराया। उसके बाद दरोगा जी जब घटना की जानकारी करने के लिए गांव गए तो हितांशु ने दरोगा जी की वर्दी फाड़ दी। हितांशु एक अपराधी किस्म का व्यक्ति है, उसके बावजूद भी उसकी कोई गिरफ्तारी नहीं हो रही है। गिरफ्तारी तो दूर की बात है, एफआईआर भी नहीं लिखी गई है। तो कहीं ना कहीं इसमें राजनीतिक संरक्षण प्राप्त है। महावीर प्रसाद मौर्य ने आगे जानकारी देते हुए बताया कि हमारी ये मांग है कि इसमें एफआईआर दर्ज हो और उसे तत्काल गिरफ्तार करके उस पर एनएससी लगाई जाए। महावीर प्रसाद मौर्य का कहना है कि सत्ता का कोई बड़ा नेता है जो इन मामलों को दबाने की कोशिश करी जा रही है और अभियुक्तों को बचाने की कोशिश की जा रही है। महावीर प्रसाद मौर्य का कहना है कि यदि ये चारों केस नहीं खुले और मुजरिम गिरफ्तार नहीं हुए तो हमारा कलेक्ट्रेट पर अनिश्चितकालीन धरना होगा। महावीर प्रसाद मौर्य का कहना है कि थाने के इंचार्ज कप्तान साहब को गुमराह करते हैं, कप्तान साहब क्रॉस चेकिंग नहीं करते, जैसा एसएचओ ने बता दिया, एसओ ने बता दिया, वह उस पर विश्वास कर लेते हैं, जबकि ये उनकी ड्यूटी है कि क्रॉस चेकिंग होनी चाहिए। महावीर प्रसाद मौर्य का कहना है कि ये हमारी मांग है कि जांच करके एसओ भगतपुर को तत्काल निलंबित किया जाए और वहां पर ईमानदार एसओ लाया जाए। मुरादाबाद से परवेज अंसारी की रिपोर्ट।
जी, क्या नाम है सर आपका?
महावीर प्रसाद मौर्य, राष्ट्रीय अध्यक्ष, अखिल भारतीय अंबेडकर युवक संघ।
आज जो पार्क में सर रैली निकाला किस लिए निकाला?
ये आज का जो हमारा ये आंदोलन है जनपद मुरादाबाद में, थाना भोजपुर, थाना भगतपुर, थाना सोनकपुर, थाना पाकबड़ा, यानी चार चार थानों में चार चार दलितों की हत्याएं हो गई और मुरादाबाद की जो पुलिस है वो जानबूझकर इन केसों का खुलासा नहीं कर रही। केवल एक ठाकुर द्वारा वाला केस जो है उसमें अभियुक्त गिरफ्तार हुए हैं, वो भी कैमरे में गोली मारते हुए नजर आ गए तब, और वो जेल से धमकियां दिलवा रहे हैं कि या पैरवी करनी छोड़ दो और नहीं तो जेल से आते ही जो है और कत्ल होंगे। और उसके अलावा ये बहेड़ी का इतना मतलब पुराना केस हो गया, ये 20 तारीख को जोगेश जो है उसको बुला कर ले गए थे, 22 तारीख को उसकी बॉडी मिली है, तो 22/10 और आज 8 तारीख है 12वें महीने की, इतना लंबा समय हो गया। तो पहली बात तो थाने वालों ने एफआईआर नहीं लिखी और उसके बाद बामुश्किल अज्ञात में एफआईआर लिखी और हमसे वायदा करा था कि हम केस खोल के देंगे, लेकिन अभी तक केस नहीं खोला। मुलजिम जो है, कुछ मुलजिम पकड़ रखे हैं, वो थाने में बैठा रखे हैं, 8-10 दिन से मुलजिम बैठा रखे हैं, इसका क्या मतलब है? अगर वो दोषी नहीं है तो उनको छोड़ो, दोषी है तो जेल भेजो। तो ये उनके साथ मेहमानदारी क्यों हो रही है? ये हमारी नाराज़गी है। पूरा केस खोला हुआ है, पूरे गांव में इसकी जानकारी है कि हत्या किसने कराई है और किसने करी है।
तो क्या एक वर्दी का क्या है कौन है वो?
और ये, ये है थाना भगतपुर का, डूंगरपुर का विनोद नाम का व्यक्ति है, उसके पिताजी का नाम है बलदेव, बहुत गरीब व्यक्ति है। उसकी हिम्मत को हमें दाद देनी पड़ेगी कि इतने बड़े माफिया और इतने बड़े गुंडे बदमाश के सामने वो अपनी जुबान खोल रहा है, क्योंकि आज तक उसने जितने लोगों को भी मारा है किसी ने थाने में रिपोर्ट कराने की हिम्मत नहीं करी। और उसका नाम है हितांशु यादव, तो उसने 6/11 को इस घटना को अंजाम दिया, विनोद का सर फोड़ दिया, पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कराई है, वो क्या नाम है, मेडिकल कराया। उसके बाद दरोगा जी जब घटना की जानकारी करने के लिए थाने गांव में गए तो उस व्यक्ति ने दरोगा जी की वर्दी फाड़ दी और उससे पहले वो व्यक्ति हितांशु यादव वो अपने पिताजी को गोली मारने के अपराध में 1 साल की जेल काट के आया है। और इतना बड़ा आतंक जब उसका है वहाँ पे तो उसकी गिरफ्तारी क्यों नहीं हो रही? गिरफ्तारी बहुत दूर की बात है, उसमें एफआईआर तक नहीं हुई। तो ये हमारी मांग है कि उसमें एफआईआर दर्ज हो और उसको तत्काल गिरफ्तार करके उस पर एनएसए लगाई जाए।
तो क्या मानते हैं कहीं ना कहीं वो किसी सत्ता से भी जुड़े?
बिल्कुल ये सारे प्रकरण जितने भी हैं ये सत्ता से रिलेटेड हैं। सत्ता का कोई ना कोई बड़ा नेता कहीं ना कहीं इस इन मामलों को दबाने की कोशिश की जा रही है। तो मैं ये मानता हूं कि अपराधी की कोई जाति नहीं होती, सरकारें आती हैं और जाती रहती हैं। तो जो भी जो भी नेतागण इसमें अभियुक्तों को बचाने का प्रयास कर रहे हैं तो मेरी उनसे अपील है कि अपराधियों को ना बचाएं, क्योंकि अखिल भारतीय अंबेडकर युवक संघ जब आवाज़ उठाता है तो उस आवाज़ को कोई दबा नहीं सकता। क्योंकि हम लोग जो है आज सांकेतिक ये धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। यदि ये चारों केस, पांचों केस नहीं खुले, नहीं मुलजिम गिरफ्तार हुए, तो हमारा कलेक्ट्रेट पर अनिश्चितकालीन धरना होगा। फिर हम जो है पुलिस से भी दो दो हाथ करने को तैयार रहेंगे और जो भी जितने भी कमियां हो रही हैं, कहाँ कहाँ क्या घपलेबाजी हो रही है, सारी खोलेंगे और कप्तान साहब को बताएंगे, क्योंकि जो जिले के वो उसके थानों के जो इंचार्ज हैं वो कप्तान साहब को गुमराह करते हैं। कप्तान साहब की ये गलती है कि वो क्रॉस, क्रॉस चेकिंग नहीं करते। जैसा एसएचओ ने बता दिया, जैसा एसओ ने बता दिया, वो उस पर विश्वास कर लेते हैं, जबकि ये उनकी ड्यूटी है कि क्रॉस चेकिंग होनी चाहिए। एसपीआर ने भी हमसे वायदा करा था कि मेरी गारंटी है, आप अज्ञात में एफआईआर करवाओ और मैं केस खोल के दूंगा बहेड़ी वाला, लेकिन आज तक कुछ नहीं हुआ। तो ये जो गरीबों के साथ नाइंसाफी हो रही है ये गलत है, ये नहीं होनी चाहिए।
तो इतना इतना जबरदस्त वो माफिया है, डर बैठा हुआ, पुलिस भी हाथ डालते हुए घबरा रही।
पुलिस, मैंने अभी आपको बताया कि दरोगा जी का गिरेबान पकड़ लिया, वर्दी फाड़ दी और वो आज तक एफआईआर दर्ज नहीं कर रही थाने की पुलिस। तो कहीं ना कहीं राजनीतिक उसको संरक्षण प्राप्त है और जो व्यक्ति क-, कानून की रक्षा नहीं कर रहा, कानून का सम्मान नहीं कर रहा, पुलिस हमारी सुरक्षा के लिए होती है और पुलिस ही अगर जब खतरे में पड़ जाएगी तो फिर आम आदमी का क्या होगा। तो ये हमारी मांग है कि उसमें जो है तत्काल जो है जांच करके एसएचओ को वहाँ से, एसओ भगतपुर को तत्काल निलंबित किया जाए और वहाँ पर ईमानदार एसओ बनाया जाए जो तत्काल रिपोर्ट दर्ज करे और उसको हैंड टू हैंड गिरफ्तार करे।